नमस्कार साथियों, उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा आयोग द्वारा जारी जो प्रेस विज्ञप्ति है उसको देखने से ज्ञात होता है, ये प्रेस विज्ञप्ति पच्चीस सितंबर दो हज़ार अठारह की है, यानी कल की है। और यहाँ पर देखिए, सचिव उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग इलाहाबाद के द्वारा ये जो पत्र भेजी गई है, प्रबंध निदेशक U P electronics corporation Ashok Marg Lucknow और प्रबंध निदेशक UP डेस्को अपट्रान भवन न्यू द्वितीय तल लखनऊ को ये ये आयोग के द्वारा ये विज्ञप्ति अपलोड किए जाने के संबंध में ये जानकारी दी गई है कि कृपया निम्नलिखित विज्ञप्ति को आयोग की वेबसाइट और पोर्टल में अपलोड करने का कष्ट करें। देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग इलाहाबाद के द्वारा जो यहाँ पर C six six seven nine दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस और पच्चीस सितंबर दो हज़ार अट्ठारह की ये प्रेस विज्ञप्ति है। आयोग की बैठक संख्या नौ सौ चौरानवे, यहाँ पर देखिए गौर कीजिए, आयोग की बैठक संख्या नौ सौ चौरानवे दिनांक पच्चीस सितंबर दो हज़ार अट्ठारह में निर्णय लिया गया कि विज्ञापन संख्या सैंतालीस में विज्ञप्ति सहायक आचार्य मतलब Asstt Professor पदों की लिखित परीक्षा दिनांक अट्ठारह ग्यारह दो हज़ार अट्ठारह को, ये देखिए एक बार अट्ठारह सितंबर नवंबर अट्ठारह नवंबर दो हज़ार अट्ठारह को संपन्न कराई जाएगी। यहाँ पर यह निर्णय लिया हुआ है कि इसकी परीक्षा जो होगी अट्ठारह नवंबर दो हज़ार अट्ठारह को तय की गई है। यह भी निर्णय लिया गया है कि विज्ञापन संख्या सैंतालीस में जो विज्ञापन संख्या सैंतालीस निकला हुआ है, जिसकी अंतिम तिथि दो हज़ार सोलह में निकाली गई थी, वो संख्या सैंतालीस में विज्ञप्ति जो विज्ञापित सहायक आचार्य यानी कि Asstt Professor पदों के प्रति ऐसे आवेदकों के लिए जिनके द्वारा स्नातकोत्तर परीक्षा के कॉलम में यहाँ पर एम ए इन यहाँ पर जो है एजुकेशन के स्थान पर एम एड के अंक अंकित कर दिए गए थे। पहले पहले एम ए इन एजुकेशन निकला था, M A M A in education के स्थान पर एम एड के अंक अंकित कर दिया गया था। इन्हें स्नातकोत्तर फील्ड में एम एड के स्थान पर एम ए इन एजुकेशन के अंक अंकित करने हेतु एक सप्ताह का समय देते हुए उक्त फील्ड खोल दी जाए। यहाँ पर देखिए, केवल दो हज़ार ये जो विज्ञापन संख्या सैंतालीस है जो दो हज़ार सोलह में विज्ञापित विज्ञापित सहायक प्राध्यापक के पदों के लिए जो एडवर्टाइजमेंट निकाला गया था वहाँ पर एम एड के अंक अंकित है, जिन्हें सुधारने के लिए एम ए इन एजुकेशन के यहाँ पर जो है एम ए इन एजुकेशन करने के लिए कहा गया है और जैसे ही एम ए इन एजुकेशन के अंक अंकित कर देते हैं और एक सप्ताह के समय में ही इसे जो है एडवर्टाइजमेंट निकाल देने की बात कही गई है। पच्चीस से तात्पर्य एक सप्ताह मान लेते हैं तो एक या दो तारीख को ये एडवर्टाइजमेंट जो है जारी हो जाएगी। स्पष्ट रूप से समझ लें कि अक्टूबर के फर्स्ट वीक में अनिवार्यतः ये वैकेंसी आएगी। स्पष्ट रूप से जान लें कि यहाँ पर जो विज्ञप्ति जारी किया गया है उस विज्ञप्ति में कहा गया है कि एक सप्ताह के एक सप्ताह का समय देते हुए उक्त फील्ड खोल दी जाए। केवल एक सुधार करना है, केवल एम एड के स्थान पर एम ए इन एजुकेशन लिखना है और आप विज्ञप्ति जो है जारी कर दी जाएगी। देखिए यहाँ पर जो है स्पष्ट रूप से समझ लें कि यदि मान लीजिए आप देख रहे होंगे तो स्पष्ट रूप से समझ लें, ये हम अभी आपको निकाल रहे हैं कि ये जो आपके जो विज्ञापन क्रमांक सैंतालीस है, ये विज्ञापन संख्या सैंतालीस है, इसमें जो विज्ञप्ति निकला हुआ है सेम टू सेम रहेगा। अभी जो नया जो वैकेंसी आएगी, एडवर्टाइजमेंट आएगी, विज्ञाप विज्ञापन संख्या जो सैंतालीस है, सैंतालीस को ही जो है जिसमें पद लिखा हुआ है, केवल क्या संशोधन करना है, जिसमें से जो एम ए इन एजुकेशन है, एजुकेशन सब्जेक्ट जो है, एजुकेशन सब्जेक्ट में एम ए की उपाधि मांगी गई है, एम ए के अंक, एम एड के अंक मांगा गया है, उसको बदल कर जो है आपको क्या करना है, केवल केवल मात्र वहाँ पर एम ए इन English करना है। देखिए कहाँ कहाँ पर किस किस विषय में कितना कितना पोस्ट है। यहाँ पर देखिए ये हिंदी में सबसे ज़्यादा है, एक सौ छियासठ पद, जो हिंदी एम ए हिंदी किए हुए हैं पचपन परसेंट हैं, नेट जे आर एफ हैं, उनके लिए बहुत अच्छे फ़ायदेमंद होगा। सामान्य पद जो है एक सौ चार है, पिछड़ा वर्ग के लिए सैंतीस है, एस सी के लिए पच्चीस है, अनुसूचित जनजाति के लिए जीरो है। अंग्रेजी में भी ठीक ठाक ठीक ठाक पोस्ट निकला हुआ है। संस्कृत में अंग्रेजी में कितना है, एक सौ सैंतालीस, और यहाँ पर संस्कृत में सत्रह, चित्रकला में दो, संगीत गायन में एक, इतिहास में भी ठीक ठाक पोस्ट निकला हुआ है अड़तीस पोस्ट, प्राचीन इतिहास में सत्रह सत्रह पोस्ट है, भूगोल में अड़तालीस पोस्ट है, मनोविज्ञान में छः है। देखिए यहाँ पर एजुकेशन शिक्षा शास्त्र, इसी में एम एड की डिग्री दिया गया था जिसको संशोधन करने की बात कही गई है। ये जो ग्यारहवां नंबर है शिक्षा शास्त्र मतलब एजुकेशन, इसको संशोधन करने की बात कही गई है। अच्छी खासी पोस्ट निकला हुआ है, सौ है, इकहत्तर पिछड़ा वर्ग के लिए, सत्रह सत्रह आपका जो है पिछड़ा वर्ग के लिए है, फिर ये बारह पोस्ट जो है अनुसूचित जाति के लिए है। यहाँ पर दर्शन शास्त्र के तीन है। समाज शास्त्र में ढेर सारे वैकेंसी निकला हुआ है, समाज शास्त्र ढेर सारे वैकेंसी है।
अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र में ज़्यादा पोस्ट नहीं है, लेकिन राजनीति विज्ञान Political Science में भी ठीक ठाक पोस्ट निकली हुई है, एक सौ इक्कीस सामान्य वर्ग के लिए है। शारीरिक शिक्षा फिजिकल एजुकेशन में साठ और चौवन, चार, दो पोस्ट है। यहाँ पर मिलिट्री साइंस के भी पोस्ट है। गृह विज्ञान के पाँच पोस्ट है, सबसे कम पोस्ट है। कॉमर्स में भी कम पोस्ट है। यहाँ पर केमिस्ट्री में बहुत कम पोस्ट है, बॉटनी में कम बहुत कम पोस्ट है, जूलॉजी में भी बहुत कम पोस्ट है, मैथमेटिक्स में भी इतना ज़्यादा खास पोस्ट नहीं है, फिजिक्स में भी कम पोस्ट है। यहाँ पर जो है एग्रीकल्चर बॉटनी है या एग्रीकल्चर केमिस्ट्री है या एंटोमोलॉजी है या कृषि अर्थशास्त्र है, जो एग्रीकल्चर का विषय है उसमें सबसे कम पोस्ट है। तो इस तरह से ग्यारह सौ पचास पोस्ट यहाँ पर जो अधिसंचित पद है, टोटल पद है, वो ग्यारह सौ पचास पोस्ट है। सात सौ इक्यानवे पोस्ट जो है जनरल कैटेगरी के लिए है, दो सौ चौदह पोस्ट जो है ओ बी सी कैटेगरी के लिए है, एस सी कैटेगरी के लिए एक सौ पैंतालीस पोस्ट है, यहाँ पर एस टी टोटल जीरो है। तो इसमें जो दो हज़ार सोलह में जो वैकेंसी निकली थी, ये दो हज़ार सोलह में निकली थी। इसकी इच्छुक अभ्यर्थी जो एक जुलाई दो हज़ार सोलह को बाईस वर्ष से अधिक अधिक के आयु के नहीं है, तो इसका मतलब है एज जो है बासठ इयर्स मांगा जाएगा। ये दो हज़ार सोलह के जगह में दो हज़ार अठारह हो जाएगा, केवल इतना ही परिवर्तन होना है। उसके बाद में जो अभी जो वैकेंसी एक हफ्ता के अंतर्गत आने वाली है, यही वैकेंसी रहेगी, ये स्पष्ट रूप से समझ लें आप। हिंदी साहित्य वालों के लिए, समाजशास्त्र वालों के लिए, राजनीति विज्ञान के लिए ये एक गोल्डन चांस है। और विशेषकर अंग्रेजी विषय के लिए जो तीन चार विषय, हिंदी है आपका, अंग्रेजी है, इसके अलावा इतिहास है, फिर फिर आपका एजुकेशन सब्जेक्ट है, फिर उसके बाद समाजशास्त्र है, राजनीति विज्ञान है, ये फिजिकल एजुकेशन है, इन सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा पोस्ट निकला हुआ है। और विशेषकर जो अन्य पिछड़ा वर्ग के समुदाय के लोग हैं वो इस बार ऐसे तैयारी करें ताकि जो है ये एग्ज़ाम जो होगी, कब होगी एग्ज़ाम आपको फिर दोबारा बता दे रहे हैं, अट्ठारह नवंबर दो हज़ार अठारह को होगी। इसलिए अभी से तैयारी करना प्रारंभ कर दें और आप एक अच्छे कॉलेज में आप एक Assistant Professor के रूप में नियुक्ति प्राप्त करें, यही हमारी शुभकामना है। और आप तैयारी करना प्रारंभ कर दें, क्योंकि इसका जो सिलेबस होगा UGC NET से संबंधित सिलेबस होगा, उससे और कोई अंतर नहीं होगा। पहले अभी सब्जेक्टिव टाइप का जो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड है उसकी तैयारी करना प्रारंभ कर दें। और दूसरा चीज़ है, जनरल स्टडी का भी पेपर होता है, जनरल स्टडी का पेपर भी आपको तैयारी करना है। उत्तर प्रदेश के इतिहास, संस्कृति, खनिज, उद्योग, ये सब विषय को अभी भी पढ़ना प्रारंभ कर दें। करंट अफेयर्स, इसकी तैयारी करना प्रारंभ कर दें। और अभी सिलेबस जारी नहीं हुआ है, जब सिलेबस जारी होगा तो हम आपको जो है विस्तृत रूप से जानकारी प्रदान करेंगे।
इसी आशा और अपेक्षाओं के साथ में आपको हम शुभकामनाएं देते हैं और बधाई देते हैं कि आपके लिए ये एक बहुत बहुत अच्छा अवसर है। पच्चीस सितंबर दो हज़ार अठारह को निर्णय लिया लिया जा चुका है कि 18 नवंबर दो हज़ार अठारह को एग्ज़ाम होनी है, ये निश्चित है। और दूसरी बातें जो है, ये एक सप्ताह के अंदर में ये वैकेंसी आ जाएगी। एक सप्ताह मतलब एक अक्टूबर या दो अक्टूबर को अनिवार्यतः आपको ये विज्ञापन जारी कर दी जाएगी। ये भी सुनिश्चित हो जाएं। आप एक तो तैयारी करना प्रारंभ कर दें, साथ ही साथ आपको तत्काल अप्लाई कर दें। पहले आप चेक कर लें कि स्नातकोत्तर उपाधि जो आपको आपके पास में है, जिस विषय पर वैकेंसी निकली हुई है, उस वैकेंसी के अंतर्गत यदि पचपन परसेंट है तो और नेट जे आर एफ है और या पीएचडी किए हुए हैं, और जिस जिस व्यक्ति का PhD NET जे आर एफ सब है तो उनकी उनकी ज़्यादा संभावना है इस बार सिलेक्शन होने की। इसके बावजूद भी जो नेट जे आर एफ है, जो मिनिमम क्वालिफिकेशन रखते हैं, उनके लिए भी एक बेहतर अवसर है कि आपको अपने राज्य में ही जो है ये ये आपको जो है नौकरी मिल जाएगी, Asstt Professor बन जाएंगे। और इसमें जो भारत के कोई भी भारत के नागरिक जो है इसमें अप्लाई कर सकेगा, ये निश्चित है। और दूसरा चीज़ है, बासठ इयर्स तक मांगा गया है, बासठ इयर्स तक मतलब एज एज लिमिट जो है बासठ इयर्स है। पीजी में पचपन परसेंट है और नेट जे आर एफ चाहिए, नेट या जे आर एफ या सेट हो वो अप्लाई कर सकेगा। ये इस बात को जो है आप एक बार गौर करें, विचार करें, आप अपने सार्टिफ आप अपने क्वालिफिकेशन देख लें। यदि क्वालिफिकेशन है तो आप तैयारी करना प्रारंभ कर दें। आप अभी से तैयारी करेंगे और नवंबर महीना ज़्यादा समय नहीं है, ये सितंबर बीतने जा रहा है, अक्टूबर और नवंबर, नवंबर के आपके जो है अट्ठारह तारीख है, अट्ठारह दिन मतलब डेढ़ महीना आपके पास में समय नहीं है, इसलिए अभी से आपको तैयारी करना कर देना चाहिए। मैं इसी आशा और अपेक्षाओं के साथ में आपको शुभकामना देता हूँ। Thank you.